हम अम्बेडकर नगर के विकासखंड बसखारी के ग्राम सभा ढेकवा बहाउद्दीनपुर में पहुँचे हैं। यहाँ एक पंचायत भवन बना है जो अपने आप में निराला है। इसका जो निर्माण हुआ है वो निराला कार्य हुआ है। आप देख सकते हैं कि ये किस तरीके से बनाया गया, कैसे बनाया गया, सरकार के सपनों को ये लोग अंधकार में कैसे डाल रहे हैं, ये आप देख सकते हैं। इस वक्त हम ढेकवा बहाउद्दीनपुर के पंचायत भवन पर पहुँच चुके हैं। हम दिखाना चाह रहे हैं कि ये पंचायत भवन बना बना तो सही, लेकिन इसकी स्थिति हम दिखा दे रहे हैं कि ये टूटना भी चालू हो गया। अभी हमको लगता है साल भर या डेढ़ साल हुआ है बने हुए, लेकिन ये टूटना जगह जगह से ये टूटना और फैलना चालू हो गया है। आपको दिखा दे रहे हैं यहाँ टाइल्स, अगर अच्छा कार्य हो, हुआ होता तो ये टाइल्स के ज्वाइंट नहीं खुलते। आप देख सकते हैं ये जहाँ है, ये देखिए दरवाजे के पास प्लास्टर निकलना चालू हो गया है, ये टाइल्स टूट रही है। हम आगे भी दिखा दे रहे हैं कि अगर इसकी अच्छी सही से बनाया गया होता तो ये टूटता नहीं। ये आप देख सकते हैं पूरा ऐसा मुंह बा रहा है, जैसे घड़ियाल होता है धीरे धीरे अपने शिकार को ऐसे मुंह खोलता है, उसी तरीके से ये पंचायत भवन टाइल्स और नीचे का जो पार्ट है वो धीरे धीरे मुंह खोल रहा है। ये अलग सतर दिखाई दे रहा है, आप यहाँ से वहाँ तक देखिए। ये इसके दीवार में भी क्रैक आने लगे हैं, आप ये देख सकते हैं। ये जूम करना पड़ेगा कैमरा को, हम दिखा दे रहे हैं। ये प्लास्टर ऊपर से छत और वाल, ये प्लास्टर जो है टूट के अपने आप गिर रहा है। यहाँ देखिए सरकार के पैसे को, सरकार की मंशा को, ये भ्रष्टाचार को बढ़ावा दे रहे हैं, जो कि सरकार हर ग्राम सभा में एक पंचायत भवन दे रही कि लोगों की सुविधा के लिए। सुविधा तो हो रही है न, ये पंचायत भवन खुल रहा है और न ये पंचायत भवन का जो कार्य किया गया है वो सही ढंग से किया गया होता। अगर ये सही ढंग से किया गया होता तो आज ये खराबी इसमें नहीं आती। आप देख सकते हैं, हम दिखा रहे हैं। ये देखिए, अभी इसको बने एक साल भी नहीं हुआ है। तेईस तेईस लास्ट में इसकी रंगाई पोताई का डेढ़ लाख रुपया लगभग निकाला गया है। अगर ये सही बनाया गया होता, सही काम हुआ होता तो आज ये खराब नहीं हुआ होता। हमें बता दें कि कोई अपना मकान बनाता, ये देखिए इसके ये प्लास्टर ऐसे निकल जाएंगे। अगर इसके प्लास्टर निकालेंगे तो ऐसे निकल जाएंगे। ये देखिए, ये देखिए, ऐसा मालूम पड़ रहा है कि ये कह रहे कि भैया हमारा साथ छोड़ो, आप बीच में रहो, हमारे साथ छोड़ो, आप उधर जाओ हम उधर जाए। दीवार तो यही कह रही चारों तरफ की। अभी तक इसके जो शौचालय के बने हैं वो भी कंप्लीट नहीं, उस पर भी मिट्टी नहीं पाटी गई है। अगर इसमें कोई शौच करता है तो दुर्गंध आएगी बाहर।
ये देखिए, सारा सिस्टम इनका देख लीजिए, इनका भ्रष्टाचार किस तरह पूरे ऊपर से दीवार और छत वो अलग होना चाह रहे हैं। हर जगह क्रैक फैला हुआ है। ये अगर सही काम हुआ होता तो कभी ऐसा क्रैक नहीं होता, क्योंकि हमने देखा है लोग घर बनवाते हैं, घर में ऐसा कभी दरार नहीं आती है।